Hello friends, Indian Constitution के artwork के विशब है, इस सेरीज में हम लोग आज part 17 18 और 19 की चर्चा करेंगे मैं है डॉक्टर आदश कुमार आज part 17 18 смотреть 19 की चर्चा करनें जा रहा हूँ आप से Indian Constitution के पार 16 तक की चर्चा हम लोगों ने पिछले एपिसोड में की थी अब इंडियन constitution में 22 parts हैं टोटल 22 भाग हैं इन में से आज हम लोग 17 से शुरुवात कर रहे हैं 17, 18 और 19 की part 17 ये official language का part है आप देखें ये official language है part 17 और इस पर महात्मा गांधी का चित्र बना हुआ है part 17 पर इसको और जूम करके दिखाते हैं आपको ये महात्मा गांधी का चित्र बना हुआ है part 17 पर राज भाशा official language, राज भाशा है, राश्ट भाशा नहीं है, राज भाशा का मतलब है, official language का मतलब है, सरकारी कामकाज की भाशा, और राश्ट भाशा का मतलब होता है, देश की एक भाशा, जो हमारे या नहीं है, लोगोंने बनने नहीं दी, तो जो प्रयत्न किये गए, वो conclusion तक नहीं जा स हम लोग जानते हैं कि Constitution कहता है कि हमारी जो सरकारी कामकाच की भाशा है वो हिंदी है हलां कि Official Language Act 1963 बना करके इसको इसी प्रावधान के अगेंस्ट प्राविजन कर दिया गया और कह दिया गया कि अंग्रेजी ही रहेगा अभी फिलाल हिंदी नहीं रहेगी तो फिलाल मोटे तोर पर English ही है सरकारी कामकाच की भाशा और उसका हिंदी अनुवाद भी प्रकाशित किया जाता है तो कहने के लिए Constitution में है हिंदी हमारी राज भाशा Official Language लेकिन Ground लेवल पर ऐसा नहीं है इस स्टेट्स को ये अधिकार दिया गया है कि वे अपनी Official Language खुड बना सकते हैं स्टेट लेजिसलेचर ऐसा कर सकते है सुप्रेम कोट परलियामेंट इन सब की कारेवाही इंग्लिश में ही होगी जो बिल्स वहाँ पेश किये जाएंगे परलियामेंट में जो संसद में आदेश वगरा दिये जाएंगे इंग्लिश में ही होंगे हाँ हिंदी अनवाद भी उनका प्रकाशित कराया जा सकता है तो इस तरीके से ये प्राविजन किये गए हैं लेकिन इसमें जो सबसे महत्व पूर बात ये है ये प्राथमिक शिक्षा को लेकर है जो आज हमारी एज्युकेशन पॉल्सी का भी हिस्सा है कि primary education मात्री भाषा में दी जानी चाहिए मदर टंग में दी जानी चाहिए तो गांधी जी का चित्र यहाँ पर इसलिए बनाये गया क्योंकि गांधी जी ने मदर टंग में primary education ली इसके बाद फिर विदेश गए और कानूनी शिक्षा अंगरी जी भाषा में ली और भारत आकर के उन्होंने हिंदी की सेवा की हमेशा इसलिए महात्मा गांधी का चित्रांकन यहाँ पर किया गया है यह दंडी मार्च का चित्र है महात्मा गांधी जी का जो नमक सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है नमक कानून को तोड़ने के लिए उन्होंने जो सत्याग्रह किया था जो दंडी मार्च की थी उसी का यह चित्र यहाँ पर अंकित किया गया है फिलाल गांदी जी को इस रूप में अंकित किया, क्योंकि इसलिए अंकित किया गया, क्योंकि जब तक हमारी अपनी कोई एक भाशा नहीं होगी, क्योंकि भाशा समवाद का माद्ध हमें, संचार का माद्ध हमें, जितने बड़े देश हैं, जितने विक्सित देश हैं, ज्या काम नहीं करते बलकि हम अंग्रेजी में काम करना ज्यादा अच्छा समझते हैं बिटर समझते हैं जबकि इंग्लिश हमारे लिए गुलामी की भाशा है जाहिड से बात है इसका प्रतिकार होना चाहिए था लेकिन अब ठीक है अब उस इतिहास पर नहीं जा रहे हैं हम लोग अपनी कोई भाशा है तो वो भाशा यानि स्वभाशा स्वसंस्कृति अपनी संस्कृति का परचायक है आत्म विकास का परचायक है आत्म निर्भरता का परचायक है और आत्म उन्नति का परचायक है और पुरे देश के विकास का परचायक है तो एक तरीके से ये आत्म नि बिरवर बनाने की बात की थी खालांकि आजादी के बाद जो गांधियन प्रिंसिपल ऑफ एकॉनमी था वह हमने एपलाई ही नहीं किया हमारे यहां तो नहरुवियन प्रिंसिपल ऑफ एकॉनमिक्स लागू हो गया और जो गांधी जी के थौट के बिल्कुल अगेंस था तो नतीजा ये हुआ कि गन्धियन व्यूज जो गन्धी जी का द्रिष्टिकॉंट था जो गन्धी जी का प्रोश था वो एपलाई नहीं हो पाया फिलाल अब धिरे धिरे गन्दी जी के प्रावधानों को जो उनके अर्थ व्यवस्ता और आत्मनिर्फर भारत की जो भारत के गा पार्ट 18 चैनल अकिल्या सभी अब्ट अमर्जेंशान अक्रवेबगस में बहराइश्ठ चाहिए अबनुर्ग यह रा बाहरी हमले या हतियार बंद विद्रों के दौरान या फिर राश्टपथ शासन प्रेशिडेंट रूर्ट बाहरा सकता है या Financial Emergency हभी कभी आवशक्का तो नहीं पड़ी है लेकिन प्रावधान है यह तो यह तीन तरीके आपाद की व्यवस्ता यानि आपाद कालिन बंगाल जो आज फिलाल वो बंगलादेश का हिस्सा है पहले बंगाल में था तो भारत का हिस्सा था नुवा खाली में जब दंगों की शुरुआत हुई सामप्रदाइक दंगों की शुरुआत हुई तो गांधी जी नुवा खाली गए जिससे कि वहां सामप्रदाइक दंगे रोके जा सकें चुकि भारत विभाजन से पूर वही जब डिरेक्ट एक्शन डे पृत्रक्ष कारवाही दिवस जिन्ना ने मनाना शुरू कर दिया तो बड़े पैमाने पर मुस्लिमों ने अपने इलाके से हिंदुों को खदेरना शुरू कर दिया और उसका प्रडाम यह तो नौखाली का यह चित्र है उसे यहां पर दर्शाया गया है क्योंकि यह आजादी से पहले भी आपात कालीन जैसी इस्थेती थी यह आपात कालीन जैसी इस्थेती थी लेकिन यह बड़ी अच्छी बात थी कि गांधी जी जहां जाते थे जहां जहां इस तरीके के दंग मिल भी जाती थी तो उनके इसी सफल प्रयासों को यहां आपात कालिन प्रावधानों में जगह दी गई है नुवाखाली के चित्र के माध्यम से इसके बाद फिर पार्ट 19 आते हैं हम लोग यह मिसलिनियस प्रकीरण के बारे में प्रावधान है मिसलिनियस प्रकीरण मिसलिनियस का मतलब यह है यहां पर की इसमें कुछ तमाम छोटी छोटी बातें जो किसी भाग में लिखे जाने योग नहीं थी लेकिन कुछ बातें लागू करनी आवश्यक थी उनको यहां पर कलेक्ट किया गया है जैसे राश्टपती और राजपाल को कुछ विशशाध हिकार हमारे यहां दिये गए हैं प्रिविलेजज दिये गए हैं जैसे जब राश्पत और राजपाल अपने पद पर होते हैं तो उनको अरे्श्ट नहीं किया जा सकता उनके उपर कोई क्रिमिनल प्रिसीडिंग नहीं शुरू की जा सकती तो इस तरीके की कुछ इस इस इसे में दिये गए इसके अलामोत जो तमाम देशी रियास्तों ने मिलकर के अखंद भारत की रचना की थी उन देशी रियास्तों के राजाओं के लिए तमाम तरीके की Timmy शुव उड़या का प्रावधान किया γए था तो ये कुछ प्रावधान भी इसी भाग में वरडित किय गए थे इसी तरीके कि प्रावधान यहाँ पर है सुभाश्चंद बोस जी का चित्र अंकित है मैं इसको दो करता हूं यह सुभाश्चंद बोस का चित्र अंकित है श्रक के पहले एक message लिखा हुआ है यह आप देखें यहां पर यह किनारे किनारे यह message लिखा हुआ है महात्मा जी father of nation फिर इधर लिखा हुआ है in this holy war for India's liberation we ask for your blessings हम लोग जानते हैं कि सुभाशन बोस एक ऐसे क्रांतिकारी युद्धा थे जिनके प्रयासों के कारण अंग्रेजी सेना में भैव्याप्त हो गया और यही हमारी आजादी का मुख्या अधार बना बाद में अंग्रेजी प्रधान मंत्रियों ने भी कहा कि हमने सुभाशन बोस के कारण भारत छोड़ दिया क्योंकि जिस तरीके से सुभाशन बोस ने आजाद हिंद फौज में अपनी भूमिकानी भाई जापन के साथ मिलकर के उन्होंने सबसे पहले अन्डमान निकोबार को आजाद कर लिया इन्होंने बिटिश शासन के दिवरान इ आजाद हिंद फौज के माद्यम से और वहाँ पर तिरंगा फैरा दिया तो सुभाष शंद बोस की इस भूमिका ने सुभाष शंद बोस के इस कारे ने अंगरेजों की चूले हिला दी क्योंकि इससे पहले गांधी जी ने भारत छोड़ो अंदोलन की शुरुवात की थी भारत छोड़ो आंदोलन flop shoo साबित हुआ पुरी तरीके से असफल साबित हुआ के मन में और एक प्रेजना इस फूर्टी का संचार किया और अंग्रेजों के मन में भय व्याप्ट हो गया भारत छोड़ों आंदोलन के मन में भय नहीं था अंग्रेज ओड़िनेंस ले करके आए और स्पेशल पावर एक्ट आमड से इस्पिशल पावर औरिनेंस नैंटीन फॉर्टी टू में जैसे इधर भारत छोड़ों अंदोलन शुरू हुआ वैसे अंग्रेजों ने आमड फोर्सेज इस्पिशल पावर औरिनेंस इशू कर दिया और इस अधिकार दे दिया मारो काटो किसी भी तरीके से इसको खतम करो और सिना ने खतम कर दिया भारत छोड़ा अंदोलन खतम हो गया लेकिन सुभाष शंद बोस की जो रोड़नी थी इंटरनेशनल लेवल पर जाकर कि अंग्रेजों को घेरने की और इस तरीके से भारत में प्रवेश कर अलग अलग हिस्सों को भ से बुटीश सरकार के विरुद्ध इसी अभीयान के कारण, इसी योगदान के कारण सुभाष शंद बोस जी का चित्र हें पर अंकित किया गया है केवल दो शुत अंतरता संग्राम सेनानियों का चित्र अंकित है बाकि तो जो हमारे वीर थे जैसे शिवा जी गुर्गोवे का चितरंकित है एक गांधी जी का चितरंकित है वो इसलिए क्योंकि नहीं संदे गांधी जी का जीवन त्याग की प्रतिमूर्थी था अहिंसा की प्रतिमूर्थी था इसमें कोई शक नहीं तो तंतता अंदुलन की लड़ाई में क्या रोल रहा और क्या योगदान रहा सुद गांधी जी के अलामा अगर किसी का कॉंट्रिबूशन है तो नेता जी का है सुभाश्चंद बोस का है दो सबसे बड़े कॉंट्रिबूशन है देश की आजादी में और इन दो सबसे बड़े कॉंट्रिबूशन को समविधान में जगा दी गई है और ये जो स्टेट्मेंट ह ये तो रेडियो से सुबाश्चंद बोस ने महात्मा गाधी को संबोधन किया था कि महात्मा जी फादर आफ नेशन राश्ट पिता कहकर उनको संबोधन किया और उन्होंने कहा कि भारत की इस आजादी के लड़ाई के लिए हम आप से आपका आशिरवाद मांगते है लेकिन गाधी जी अपोस कर गए अब उसके पीछे की कहानी बहुत बुरी है जाने दीजे लेकिन अगर गाधी जी ने समर्थन कर दिया होता सुबाश्चंद बोस का कहानी पलट गई होती गेम ही पलट गया होता ऐसे बहुत सारे मौके आए हमारे इस सुतंतरता आंदोलन की लड़ाई के दौरान कि अगर हमारे राष्ट्री आंदोलन कारियों ने जो निर्ड़े लिया उसके अलामा निर्ड़े लेते जो दूसरा आप्शन था अगर उसके अलामा निड़े ले तो बाजियां कई बार अलग अलग रूपों में फल्टी होती लेकिन गांधी जी ने सुबाशन्द बोस के इन प्रेतनों का बिलकुल भी साथ नहीं दिया बलकि खुला अपोज किया लेकिन ये अच्छी बात बिलकुल नहीं थी ये बिलकुल भी अच्छी बात नहीं थी देश की आजादी के लिए सुबाशन्द बोस जी ने जो प्रेतन किया था वो प्रेतन शांदार था वो अविस्मरडी है उनका योगदान हमारे लिए अविस्मरडी है और आज की आजादी सही अर्थों में सुबाशन्द बोस की ही देन है हाँ ये बात अलग है कि कांधी जी का अपना एक कॉंट्रिबूशन है उसको भुलाय नहीं जा सकता तुल्ला नहीं की जा सकती एक दूसरे की लेकिन सुबाशन्द बोस जी का जो योगदान है वो अविस्मरडी है और अंग्रेजों में भै अगर किसी से पैदा हुआ अग तो इस भाग उनिस में प्रकीन में जहां कोई काम नहीं आता वहाँ ये प्रावधान काम आएंगे जहां कोई काम नहीं आ सकता वहाँ पर सुबाशन्द बोस जी ही काम आएंगे और उन्हीं के योगदान से ही फिर अंत में तला खुलेगा यानि उन्हीं की योगदान से ही अंत में रिजल्ट मिलेगा और रिजल्ट वास्तों में उन्हें को योगदान से हमें मिला तो ये कॉंट्रिबूशन था सुपाश जी का और निता जी का और इसी योगदान के तहट उन्हें यहाँ पर चिखा दी गई है तो ये पार्ट 17, 18 और 19 की कहानी थी इसमें हम लोगों ने पढ़ा किये चित्र क्यों शामिल किये गए हैं फिर इसके बाद अगला 20, 21 और 22 तीन पार्ट के वल बचे हैं Constitution के इन सारे पार्ट में कौन-कौन से चित्रंकित किये गए है और उनके पीछे की क्या कहानी है इनके पीछे का क्या background है यह हम लोग फिर कल के series में cover करेंगे आज के लिए इतना ही Thank you, Thank you so much